नमस्कार, मैं हूं प्रशांत भारद्वाज और आप देख रहे हैं NewsroomPost. हमारे देश में नेता किस तरह अपनी सियासत चमकाने और एक नेरेटिव सेट करने के लिए तथ्यों की धज्जियां उड़ा देते हैं, प्रधानमंत्री मोदी से जुड़ा teleprompter वाकया इसकी सबसे ताजा बानगी है। सोमवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने World Economic Forum के ऑनलाइन दावोस एजेंडा 2022 के शिखर सम्मेलन को संबोधित किया, लेकिन इस बीच अचानक किसी तकनीकी खराबी के चलते उन्हें कुछ देर अपना भाषण रोकना पड़ा। बस फिर क्या था, कुछ सेकंड के इस एक पल ने उनके 30 मिनट से भी लंबे संबोधन से ज्यादा सुर्खियां बटोरी। पीएम मोदी के विरोधियों ने उन पर बिना teleprompter के एक भी शब्द न बोल पाने का आरोप लगाकर उनका मजाक उड़ाया। सोशल मीडिया पर हैशटैग teleprompter पीएम ट्रेंड चलाकर देश के प्रधानमंत्री का मखौल बनाया गया। कांग्रेस समेत कई विपक्षी दलों के नेताओं ने यह कहा कि पीएम मोदी के अचानक बीच में ही भाषण रोकने की वजह teleprompter का बंद होना था। कांग्रेस नेता रेवंत रेड्डी ने पीएम मोदी के भाषण रोकने वाले इस वीडियो को राहुल गांधी के उस वीडियो से जोड़कर दिखाया जिसमें राहुल गांधी कह रहे हैं कि पीएम मोदी बोलने के लिए teleprompter का सहारा लेते हैं। इस वीडियो को कई कांग्रेसी नेताओं समेत राज्य कांग्रेस इकाइयों ने भी शेयर किया। आज पीएम मोदी के खिलाफ एक नेरेटिव सेट करने के लिए फैलाए गए इस teleprompter प्रोपेगेंडा की कलई हम आपके लिए खोलेंगे और आपको तथ्यों से रूबरू कराएंगे। World economic forum के ऑनलाइन कार्यक्रम में पीएम मोदी के भाषण से जुड़े इस पूरे विवाद को समझने के लिए सबसे पहले घटनाक्रम को जानना महत्वपूर्ण है। डब्ल्यूईएफ के ऑनलाइन सत्र में दिया गया मोदी का यह भाषण नरेंद्र मोदी, डीडी न्यूज और डब्ल्यूईएफ के आधिकारिक यूट्यूब चैनल पर अभी भी मौजूद है। यहां गौर करने वाली बात यह है कि डब्ल्यूईएफ और डीडी के उलट प्रधानमंत्री के नरेंद्र मोदी यूट्यूब चैनल पर यह टेक्निकल ग्लिच शामिल नहीं है। डीडी के यूट्यूब चैनल पर जो वीडियो है उसमें प्रधानमंत्री जब 6 मिनट से ज्यादा समय तक बोल रहे थे तब उनके भाषण के इस हिस्से को डब्ल्यूईएफ के यूट्यूब चैनल पर प्रसारित नहीं किया गया। असल में डब्ल्यूईएफ के लाइव स्ट्रीम वीडियो संस्करण के पहले 8 मिनट खाली दिखते हैं। लाइव स्ट्रीम जब दोबारा शुरू होती है तो प्रधानमंत्री संबोधन के बीच के हिस्से में नजर आते हैं। इससे यह बात साफ हो जाती है कि यह एक तकनीकी खराबी थी जिसके कारण पीएम के भाषण का शुरुआती हिस्सा डब्ल्यूईएफ के यूट्यूब चैनल पर किए गए लाइव स्ट्रीम में नहीं दिया गया था। पांचवें मिनट के चौथे सेकंड पर पीएम मोदी ने अपना संबोधन शुरू किया और सातवें मिनट के सातवें सेकंड पर पीएम मोदी अपनी बाईं ओर देखते हैं और अचानक बोलना बंद कर देते हैं। डब्ल्यूईएफ के यूट्यूब चैनल पर संबोधन की वीडियो को ठीक इसी वक्त पर देखने से पता चलता है कि जब पीएम मोदी ने अपनी बाईं ओर देखा उस वक्त वहां इवेंट मैनेजमेंट टीम का कोई ऐसा व्यक्ति मौजूद था जो इवेंट का प्रबंधन कर रहा था। उसने कहा कि पीएम को यह पूछना चाहिए कि क्या हर कोई संबोधन में शामिल हुआ है या फिर नहीं।
इसके बाद पीएम पूछते भी हैं कि क्या उनकी और उनके इंटरप्रेटर की आवाज सुनी जा सकती है, क्या वो ऑडिबल है? यानी कि पीएम मोदी ने इस कार्यक्रम का प्रबंधन करने वाली टीम की दखलंदाजी की वजह से बोलना बंद किया था, ना कि टेलीप्रॉम्प्टर बंद होने की वजह से। तकनीकी गड़बड़ी की इस पूरी घटना को विपक्षी नेताओं और देश के कुछ बुद्धिजीवियों ने ऐसे दिखाया जैसे कि प्रधानमंत्री के सामने लगा हुआ टेलीप्रॉम्प्टर बंद हो जाने की वजह से वो एक शब्द भी आगे न बोल पाए हों। तो हमारी इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए NewsroomPost. नमस्कार।